Welcome to the channel. आज की इस वीडियो में IUGR और SGA के बारे में पढ़ा जाएगा। IUGR का मतलब है intrauterine growth restriction और SGA का मतलब है small for gestational age. और साथ ही इस ttopic से जो भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं वो भी डिस्कस किए जाएंगे। सबसे पहले IUGR, तो जो है IUGR का मतलब होता है कि ऐसे बेबीज जिनका जो है जो बर्थ वेट है वो 10 परसेंटाइल से जो है कम है for their average gestational age. इसमें जो है जो IUGR है वो जो है प्री टर्म बेबी में भी हो सकता है, टर्म बेबी में भी हो सकता है और पोस्ट टर्म बेबी में भी प्रेजेंट हो सकता है। जैसे कि अगर हम ग्राफ में देखें तो जो 28 वीक का अगर जो है कोई बेबी है, ये IUGR तब होगा अगर हम इसके 10 परसेंटाइल की जो है लाइन को देखें तो मतलब अगर ये जो है 750 ग्राम से जो है कम हो रहा है, मान लो कि ये 600 या 500 ग्राम जो है 28 वीक में जो है कोई बेबी पैदा हो रहा है तो वो जो है स्मॉल है फॉर their gestational age. उसी प्रकार अगर हम 34 वीक में जो है चेक करें तो अगर जो है किसी बच्चे का जो वजन है वो जो है 1500 ग्राम से कम, मतलब 1400 ग्राम है 34 वीक में, तो वो जो है small for gestational age या intrauterine growth restriction है। वैसे ही 40 वीक में अगर देखें तो वो जो है अगर कोई बेबी का वजन जो है 40 वीक में जो है लेस देन 2.5 kg हो रहा है तो वो जो है 10 परसेंटाइल से जो है कम आ रहा है, तो इसलिए वो भी जो है small for gestational age है। और 42 वीक में देखें तो अगर जो है किसी बेबी का वजन जो है 2.5 kg भी है तब भी वो जो है उसकी gestational age के अकॉर्डिंग जो है स्मॉल है। अब जो है इंसिडेंस आते हैं तो इसमें जो है जो low birth weight baby होते हैं वो 1/3 जो है किसकी वजह से होते हैं, IUGR की वजह से ही होते हैं। और जो टर्म बेबी है उनमें जो है 5% जो है केसेस होते हैं IUGR के, और जो पोस्ट टर्म बेबी है उनमें 50% जो बेबीज होते हैं वो IUGR के होते हैं। अब जो है कि मतलब जो है जो नॉर्मल बर्थ वेट कितना है और low birth weight और very low birth weight और जो है extremely low birth weight baby क्या हुआ, तो जो नॉर्मल हमें पता है कि जो बेबी का बर्थ वेट होता है वो 2.5 से 3.9 kg होता है, और जो low birth weight baby होते हैं वो होते हैं 1.5 kg to 2.5 kg, और जो very low birth weight baby होते हैं वो होते हैं 1 kg to 1.5 kg, और जो extremely low birth weight baby होते हैं वो होते हैं लेस देन 1 kg, और जो ओवर वेट होते हैं वो होते हैं मोर देन 4 kg। उसके बाद है कि जो टाइप्स क्या है IUGR के, तो इसके लिए सबसे पहले जो है नॉर्मल intrauterine ग्रोथ को समझते हैं। जैसे कि स्टेज 1, तो स्टेज 1 में होता है हाइपरप्लेजिया, मतलब इसमें जो है जो साइज का जो है नंबर इंक्रीज होते हैं, और ये जो है 4 टू 20 वीक्स में होता है, और इसमें जो है रैपिड माइटोसिस होती है उस टाइम पे, और जो है इंक्रीज होता है डीएनए कंटेंट। और अगर इस टाइम पे जो है ग्रोथ रिस्ट्रिक्शन होगी तो वह जो है symmetrical growth restriction या symmetrical IUGR होगा। अब जो है स्टेज 2, तो इसमें जो है हाइपरप्लेजिया और हाइपरट्रॉफी दोनों होते हैं, और ये 20 से 28 वीक के अंदर होती है, और जो है डिक्लाइन माइटोसिस, मतलब माइटोसिस थोड़ा कम होता है एज कंपेयर टू जो है स्टेज 1, और जो है इंक्रीज होता है इसमें सेल का साइज। और इसमें अगर IUGR हो इस वीक में तो जो है वो मिक्स्ड या asymmetrical IUGR होगा। अब जो है स्टेज थ्री जिसमें हाइपरट्रॉफी होती है, मतलब साइज जो है सेल का बढ़ता है, ये जो है 28 से 40 वीक के अंदर होता है और इसमें जो है रैपिड हाइपरट्रॉफी होती है, rapid accumulation of fat connective tissue की होती है और जो है अगर इस टाइम पे IUGR हो रहा है तो वो asymmetrical IUGR कहलाएगा। अब क्लासिफिकेशन ऑफ IUGR, तो इसमें जो है सबसे पहले टाइप्स में symmetrical और asymmetrical ऑनसेट। तो जो symmetrical जो है IUGR है उसमें जो है अर्ली इन यूट्रो मतलब 4 टू 20 वीक्स के अंदर होता है। इटियोलॉजी में जो है कंजेनाइटल इन्फेक्शन, जेनेटिक डिसऑर्डर हो सकते हैं और पैथोफिजियोलॉजी में impaired cell division, decreased cell number और irreversible होता है होगी और हेड और एब्डोमेन की रेशियो जो है नॉर्मल हो सकती है।
clinical feature है उसमें जो है inadequate growth of head and body.
प्रोग्नोसिस, इसमें जो है पुअर प्रोग्नोसिस होती है, मतलब आसानी से नहीं पता किया जा सकता कि symmetrical IUGR हो रहा है और ये 20% जो है कॉम्प्रोमाइज कर रहा है टोटल IUGR का। अब आया asymmetrical IUGR, ये जो है 80% होता है और इसका जो ऑनसेट होता है वो लेट होता है, मेनली जो है 28 से 40 वीक के बीच बीच होता है। और जो इटियोलॉजी में जो है यूट्रोप्लेसेंटल इनसफिशिएंसी हो सकती है, मैटरनल मालन्यूट्रिशन, हाइपरटेंशन हो सकती है। पैथोफिजियोलॉजी में जो है impaired cellular hypertrophy, decrease cell size और ये जो है रिवर्सिबल होता है, मतलब इसको करेक्ट किया जा सकता है। और जो है क्लिनिकल फीचर में जो है brain is spared, therefore head abdomen ratio is increase, मतलब ब्रेन को जो है सप्लाई मिलेगी क्योंकि जो ब्रेन वाला पार्ट तो ग्रो कर जाएगा, इसलिए जो हेड सरकमफ्रेंस होता है as compare to chest circumference वो जो है मोर देन 3 सेंटीमीटर का डिफरेंस शो करते हैं। जैसे कि जो है बेबी में मान लो कि हेड सरकमफ्रेंस जो है 31 सेंटीमीटर है तो जो उसका चेस्ट सरकमफ्रेंस है वो जो है 27 सेंटीमीटर से भी कम होगा। और जो प्रोग्नोसिस है इसके जो है मोर फेवरेबल प्रोग्नोसिस है, मतलब पता लगाया जा सकता है कि asymmetrical IUGR है। अब इसके बाद है कि कॉज क्या है, तो कॉज जो है चार तरीकों में डिवाइड होता है, maternal, fetal, placental and other. Maternal में जो है small women means less than 145 centimetre है, या माल न्यूट्रिशन है वुमेन को, पुअर वेट गेन है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, या जो है साइनोटिक हार्ट डिजीज है, माल एब्जॉर्प्शन सिंड्रोम है, या टॉक्सिक में alcohol, smoking, chronic renal disease है। फीटल में जो है कंजेनाइटल एनोमलीज आ गया, जैसे कि cardiovascular disease, renal disease, chromosomal abnormality में ट्राइजोमी ऑफ 21, 18, 13 और जो है उसके अलावा टर्नर सिंड्रोम, इस टाइप के सिंड्रोम। उसके बाद है टॉर्च एजेंट। टॉर्च एजेंट में जो है टॉर्च की फुल फॉर्म याद रखने के लिए टी से जो है टॉक्सोप्लाज्मोसिस, ओ से जो है अदर जैसे कि हेपेटाइटिस बी हो गया, आर से रूबेला, सी से साइटोमेगालोवायरस और एच से हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस। अगर मदर को जो है टॉर्च का एजेंट से जो है इन्फेक्शन हो रहा है तो टेराटोजेनिक जो है कंडीशन अराइज होती है, मतलब कंजेनाइटल एबनॉर्मेलिटी बच्चे में देखने को मिलती है। उसके बाद है अगर मल्टीपल प्रेगनेंसी है तो वो भी फीटल के कॉज है। प्लेसेंटल में जो है अगर क्रॉनिक प्लेसेंटल इनसफिशियंसी हो रही है या poor uterine blood flow to the placental site for the long period of time. Unknown में जो है जो कॉज है वो अननोन रह रहा है।
उसके बाद आया डायग्नोसिस कैसे करेंगे। वैसे तो IUGR का डायग्नोज करना डिफिकल्ट है, मतलब जो है बट फॉलोइंग जो है पॉइंट टू पॉइंट अगर हम चेक करें तो हम जो है डायग्नोज कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले identify the high risk mother, तो इसमें जो है टीनेज प्रेगनेंसी को कंसिडर किया जाएगा, अर्ली एल्डरली फर्स्ट बेबी तो नहीं हो रहा है, या past history of IUGR, abortion और जो है आईयूडी की जो है किसी में हिस्ट्री तो नहीं है। उसके बाद है सेकंड में जो है further periodic examination which lead to suspicious. इसमें जो है जैसे कि मदर का जो है वेट गेन जो है स्टेशनरी हो रहा है, यानी कि मतलब जो है पर मंथ जो है लेस देन टू के जी से जो है वो बढ़ रहा है in the second half of pregnancy. और जो है reduction of symphysis fundal height by two centimetre before thirty six week और थ्री सेंटीमीटर देयर आफ्टर। अब जो है मेजरमेंट ऑफ एब्डोमिनल गर्थ जो है शो करती है स्टेशनरी या जो है फॉलिंग वैल्यू। उसके बाद है ultrasonography, head to abdomen and femur to abdomen जो है रेशियो चेक की जाएगी, ponderal index जो है चेक किया जाएगा। इसमें जो है weight into hundred upon length in और जो है इसमें जो है जो लेंथ होगी मतलब क्राउन रम्प लेंथ होगी।
Centimetre cube.
और उसके बाद है कि अगर जो है symmetrical IUGR है तो उसमें जो है लेस देन टू जो है वैल्यू आएगी, अगर मोर देन टू है तो वो asymmetrical IUGR होगा, अगर जो है मोर देन टू पॉइंट फाइव है तो वो normal means appropriate for gestational age होगा बच्चा। और अल्ट्रासोनोग्राफी में ही जो है एमनियोटिक फ्लूइड का वॉल्यूम चेक किया जाएगा, reduce diastolic blood flow to the umbilical artery ये भी चेक किया जाएगा अल्ट्रासोन डॉपलर अल्ट्रासोनोग्राफी के थ्रू। उसके बाद है कि आफ्टरवर्ड जो है हम इन्फेंट में कैसे डायग्नोज कर सकते हैं कि इसको IUGR है, तो उसका जो है वेट टेन परसेंटाइल से लेस होगा for their respective gestational age. Head circumference जो है डिफर करेगा more than three centimetre to the abdomen. और फिजिकल फीचर में जो है ड्राई और रिंकल स्किन होगी, स्कैफाइड एब्डोमिन होगा, मतलब जो एब्डोमिन होगा सक्ड होगा अंदर की तरफ को, और जो है thin meconium stain with the vernix caseosa, thin umbilical cord होगी, पिना जो है सॉफ्ट होगा और जो है रिफ्लेक्स जो है बच्चे में पुअर होंगे या फिर अब्सेंट भी हो सकते हैं। उसके बाद है कि मैनेजमेंट कैसे करेंगे हम IUGR के, तो सबसे पहले कंफर्म करना है IUGR क्या है और टाइप्स क्या है उसका। अब जो है अगर प्रेगनेंसी लेस देन 37 वीक है तो इसमें जो है सीवियर IUGR हो सकता है या माइल्ड IUGR हो सकता है। अब जो है सीवियर IUGR में जो है अगर आप इक्विप्ड सेंटर में जाते हो तो वहां पर जो है एलएस रेशियो जो है चेक करनी है। एलएस रेशियो जो है बताती है कि लंग्स की जो है मेच्योरिटी कितनी हुई है। अगर टू इज टू वन होती है तो वो जो है लंग्स मेच्योरिटी होती है, अगर वन इज टू वन होती है तो वो जो है प्री मेच्योर कहलाते हैं लंग्स। और जो है फॉस्फेटाइडल ग्लिसरॉल लेवल जो है चेक करेंगे, और अगर जो है ये मेच्योर हो गए हैं या नहीं मेच्योर हुए हैं, जिस कंडीशन में अगर मेच्योर नहीं हुए तो हम जो है डेक्सामिथासोन थेरेपी देंगे मदर को ताकि जो है लंग मेच्योरेशन हो सके। उसके बाद जो है टर्मिनेशन करेंगे प्रेगनेंसी की। अगर जो है लंग्स मेच्योर हो चुके हैं तो हम सीधे टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी करेंगे।
उसके बाद है अगर जो है सेंटर विद लिमिटेड फैसिलिटी में हम जा रहे हैं तो उसमें जो है in utero transfer to a referral centre करेंगे या management according to available resources. Hospitalisation में bed rest, folic acid, maternal hyper oxygenation और लो डोज एस्पिरिन देंगे और प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करेंगे 34 वीक तक अगर पॉसिबल हो रही है, उसके बाद जो है टर्मिनेट कर देंगे। अगर जो है माइल्ड IUGR है तो इसमें जो है increased bed rest, folic acid, fetal monitoring till 37 week and then termination is done और फिर टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। अगर जो है प्रेगनेंसी मोर देन 37 वीक है तो हम डायरेक्टली टर्मिनेट कर देंगे प्रेगनेंसी को। उसके बाद है कॉम्प्लिकेशन क्या है IUGR की, तो वो जो है फीटल और मैटरनल कॉम्प्लिकेशन होगी। फीटल में जो है ड्यूरिंग एंटीनेटल पीरियड जो है क्रॉनिक फीटल डेथ हो सकती है। इंट्रानेटल में जो है हाइपोक्सिया और एसिडोसिस में बच्चा जा सकता है। आफ्टर बर्थ में जो है इमीडिएट में जो है एस्फिक्सिया हो सकता है, pulmonary haemorrhage, hypoglycaemia, polycythaemia, meconium aspiration, pneumonia और जो है हाइपरथर्मिया, नेक्रोटाइजिंग एंट्रोकोलाइटिस हो सकता है। लेट में जो है रिटार्डेड न्यूरोलॉजिकल और intellectual growth, congenital infection, congenital abnormality और क्रोमोसोमल डिफेक्ट हो सकता है। मैटरनल कॉम्प्लिकेशन में जो है fetal growth restriction does not cause any harm to the mother, तो मदर में कोई कॉम्प्लिकेशन अराइज नहीं होगी इस कंडीशन की वजह से। उसके बाद है कि इस टॉपिक से जो है एग्जाम में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो very low birth weight baby means weight less than 2.5 kg, less than 1.5 kg, less than 1 kg and none, तो इसका राइट आंसर है 1.5 kg। उसके बाद है ponderal index is used for, तो ये जो है किसके लिए यूज होता है, IUGR, RDS, CVD या नन। तो जो ponderal index है वो यूज होता है IUGR के केस में। नेक्स्ट IUGR की फुल फॉर्म क्या है, तो first intrauterine growth restriction, in utero growth retardation, in uterus growth delay या नन। तो इसका जो है राइट आंसर है intrauterine growth restriction. पहले इस चीज को कई बार रिटार्डेशन बोलते हैं, बट जो एक्चुअल में IUGR की फुल फॉर्म है वो है intrauterine growth restriction. Next, IUGR means birth weight less than 20 percentile for gestational age, less than 30 percentile, less than 10 percentile या नन। तो IUGR का मतलब है less than 10 percentile for their respective gestational age. Next question, in TORCH C stand for, तो सी का क्या मतलब है टॉर्च के इन्फेक्शन में, तो जो है साइनोकोबालामिन या साइटोट्रोफोब्लास्ट या साइटोमेगालोवायरस या नन। तो इसका जो राइट आंसर है साइटोमेगालोवायरस। आज की वीडियो यहीं पर खत्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप लाइक और कमेंट कर सकते हो। Thank you.